प्रशन नंबर दो जैविक विपेनता दे तेन पदर केड़े केड़े हान व्याख्या करो उत्तर जैविक विपेनता नू तेन श्रेणियां वेच वंडया गया है नंबर एक जीनासबंदी विपेनता नंबर दो जातियां विचली विपेनता नंबर तेन प्रस्तितक प्रबंदा विचली विपेनता नंबर एक जीनासबंदी विपेनता जैनेटेक डाइवस्टी जीना अते गोन सुत्रा विचली वपेनता तों वखो वखो किसमा पैदा हुंदिया हन अते वखो वखरियां जातियां पैदा हुंदिया हन इस वपेनता दे कारण कुत्ता मज अते गाँदियां वखवख किसम दियां जातियां बनिया हन कुता एक मुडली जाती है इस मुडली जाती तो कई होर जातियां बान गईयां जिमें शेफ़र्ड डॉग, बुल डॉग, आद प्यारवद्यारतियों एक नोट है तो आडेले जाती एक ही हुंदी है नमबर दो जातियां विचलीव पेनता स्पीसिस, डाइवस्टी, जातियां विचलीव पेनता तो पाव है किसे खेत्रवेच मौजूद पौधियां अते जन्तुआं विचलीआं जातियां दी गिनती नमबर तेन, प्रस्थितिक प्रवंदा विचलीव पेनता एकोसिस्टम डाइवस्टी, एक समुदाय ते उसदा वातावर्न मिलके एक अंतर किरया करन वाली एकाई बनों दे हन जिसनों प्रस्थितिक प्रवंद कहन दे हन तरती उपर बहुत सारे प्रस्थितिक प्रवंद पाई जान दे हन जिवें जंगल, कादे मैदान, मरूथल, परवत, अते जली प्रस्थितिक प्रवंद प्रशन नमबर तेन, कुदर्त विच संतुलन तों की पाव है अते ए किमें बनाया जन्दा है उत्तर, कुदर्त विच संतुलन, बैलेंस इन नेचर संतुलन तों पाव अजेही स्थिति है, जिस विच वाखवाख परकारदिया वस्ता एकको मिकदार वेच मौझूद होन झुदर्त वेच अजैया दो मुख ताकता हन, जो संतुलन दी स्थिति कैम नहीं होन दिन दिन दिया इह हन बारी ताकता अंदरुनी ताकता बारी ताक्तां, एक्स्टरनल फोर्सस, बारी कुदर्ती ताक्तां ओहन, जिनना वेच तुफान, हाड, आग लगना आते हानिकर्ग केट आद शामलहन उदारंदे तौरते, जेकर किसे संतुलत प्रस्थितिक प्रवांद वेच तरतीदे खिशकन कार्ण खाली स्थान पैदा हो जान्दा है, नमी किसम दे पौदे उस खाली स्थान नों परणले उग पैंदे हन, आते संतुलन कैम हो जान्दा है अंद्रुन्नी ताक्तां, इंटर्नल फोर्सस, अंद्रुन्नी ताक्तां तरतीदे अंदर दिया प्लेटां नों एक थातों, दूसरी थाते तक दिया हन, एना प्लेटां दे उचलन कार्ण पुचाल आउंदे हन उपर दसियां, दूमे ताक्तां, खुदर्त दे संतुलन वेच विगाड पैदा कर दिया हन, आते जैविक विपिनता नों प्रवावत कर दिया हन प्रशन नमबर चार, खुदर्त वेच मिलन वाले सीमत सुरुतां दे ना लिखो पानी दी साम समाल किमी किती जा सकती है उत्तर, गुदर्त वेच मिलन वाले सीमत सुरुतां दे नाहन नमबर एक पुम्मी, नमबर दो पानी, नमबर तेन, खनिज पानी दी साम संबाल दे तरीके नमबर एक करिलू ते म्यूस्पल व्यार्थ पानी दा पुनर चक्र करना चाहिदा है नमबर दो पानी नो किटानू रहत ते जहरीले ततां तो मुक्त करना चाहिदा है नमबर तेन व्यर्थ पाणी नो बिजली पैदा करन लई ते सिंचाई करन लई वर्तना चाहिदा है नमबर चार प्रदूशत पाणी वेच काई ते जलकुंबी उगों नाल दूरा मक्सद हल हो सकता है ए फासपेट ते नाइट्रेट वर्गे प्रदूशकानों साफ कर सकदे हन जो इनली पोशक ततां दा काम कर दे हन अते ए पोदे बायो गैस पैदा करन ली वर्ते जा सकदे हन नमबर पांज पेंडू ते शेरी खेत्रां वेच हडा दा नदियां दा अते वर्त्या होया पाणी दूंगे टोई पोटके दूंगे खुआ वेच पे जा जा सकदा है इस तरह करन नाल तरती हेटले पाणी दा पदर सही बनया रहेगा नमबर छे हडा दा वदू पाणी अजेहे खेत्रां वालनों मोड़या जा सकदा है जित्थे किदरे पाणी दी काट होवे प्रशन नमबर पांज अपने खेत्र दे पांज द्वाईयां देन वाले पोदे लबो इना नाल किस बिमारी दा उपजार किता यंदा है पाणज उत्पादांदा बजार विचों पता करो उत्तर पांज द्वाईयां देन वाले पाणज नमबर एक तुलसी नमबर दो नेम नमबर तेन स्वाँजना नमबर चार गुडहल नमबर पांज कौरफडा किस पोदे द्वारा किस बिमारी दा उपजार नमबर एक तुलसी तुलसी दे पोदे दियां पतियां दा प्रियोग बुखार, गलाखराब, गरमसर्द, आद रोगां दे उपजारली की तैयंदा है दोस्तो, फिजिकल एजुकेशन तो इलावा तुसी इस चैनल ते इंग्लिश, हिस्ट्री, एन्वर्नमेंट, समाई सेवा, क्रोना केर, आद अनेका टोपिक्स ते वीडियो वेख सकते हो चैनल नू सब्सक्राइब करनते ता नवाद यूट्यूब दी सर्च बार दे वेच अपां दिनेश एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स लिखना है ते हेठा ओप्शन देती है सब्सक्राइब दी तुस्ही डारेक्ट एक्थों भी सब्सक्राइब कर सकते हो जे कर कोई वीडियो देख रहे हो जमें कि आपां चैनल खोल लिया ते आपां कोई वीडियो देख रहे है है तर जदो वीडियो चलेगी साड़े को लो कुछ आप्शन्स आण गिया तर साड़े को आप्शन्स आगिया एते जिते फोटो लगी है है ठा दिनेश एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स लिखा हुया है एदे नाला सब्सक्राइब दा बटन है तुसी सब्सक्राइब दा बट तो आप्शन्स जड़ी है वो तुसी जुरूर प्रेस कर देनी है तांके तो हनो हर नमी वीडियो दा सुनेह लग जागरे सब्सक्राइब करन ले ते वीडियो ये शेर करन ले तो अध़ बहुत बहुत तानवाद